तो क्या बना लेते हैं, एक पब्लिक टाइप का यहाँ पे बना लेते हैं। और ये किसके उसमें बनानी है हमें, क्योंकि गाइस एक क्या है व्यू होल्डर ऑब्जेक्ट के वो उसमें बना रहे हैं हम ये मेथड में, राइट, क्योंकि वर्क तो ये व्यू होल्डर्स पे ही करेगा। तो हम क्या बनाएंगे, on create, on create view holder, और इसमें फर्स्ट चीज क्या पास करेंगे हम, व्यू ग्रुप पास करेंगे। इसमें मैं दे दूंगा व्यू ग्रुप और इसमें एक दे देंगे व्यू टाइप। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट जो मेथड था वो इम्प्लीमेंट हो चुका है, लेकिन यहाँ पे अब भी हमारी क्या एरर आ रही है, एरर आ रही है क्योंकि अभी तीन मेथड और बचे हैं। तो गाइस ऐसा करते हैं, पहले तीनों मेथड की मैं यहाँ पे क्या ऐड कर देता हूँ ताकि हमारी एरर रिमूव हो जाए। ये थोड़ी इरिटेटिंग सी लग रही है मुझे। एंड फिर ईच मेथड हम इसका लॉजिक लिखते हैं। मैंने गाइस इसका बाइंड व्यू बाइंड व्यू होल्डर का भी क्या कर दिया है, कमेंट ऐड कर दिया ताकि आप लोगों को इसमें भी प्रॉब्लम ना हो, कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही हो तो। एंड सिंपल इसे क्या ले लेंगे हम, public void on bind view holder, और इसमें क्या लेंगे हम, फोरकास्ट व्यू होल्डर, और इसका हम बना देंगे फोरकास्ट व्यू होल्डर पैरामीटर, और इसमें क्या देंगे एंड पोजीशन। अब गाइस यहाँ पे पोजीशन क्यों गई है हमारी, क्योंकि bind view holder basically index position की हमने बात करी थी कि क्या करता है वो डिस्प्ले करवाता है स्पेसिफाइड पोजीशन की। तो ये क्या गया बाइंड व्यू का वो काम हो गया पोजीशन का। एंड अब गाइस कौन सा हम लास्ट अपना कर लेते हैं ओवरराइड, कौन सा मेथड है हमारा, पब्लिक इंटीजर और गेट आइटम काउंट है। तो यहाँ पे आइटम काउंट। तो हमारा गाइस ये तीनों जो हमारे इम्प्लीमेंट वाले मेथड थे वो क्या हो गए, पूरे हो गए। एंड यहाँ पे हमारे पास एरर क्यों आ रही है, क्योंकि रिटर्न स्टेटमेंट मिसिंग है। तो फिलहाल हम यहाँ पे क्या देते हैं, रिटर्न दे देते हैं एंड रिटर्न नल कर देते हैं फिलहाल। अभी इस पे वैल्यू सेट कर देंगे हम। अभी इंटीजर ले रहा है तो सिंपल मैंने ऐसी कोई भी नंबर पास करा दिया। ओके, अब इसमें हमारे पास और क्या क्या एरर आ रहे हैं, ये गाइस हमारे पास क्या आ रही है, दूसरे वाले सपोर्ट के लिए होता है। आप सिंपल इसे क्या कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो। पैरामीटर वाले व्यू ग्रुप हमें नहीं देखना, या फिर ये रहने देता हूँ गाइस कमेंट ताकि आपको थोड़ी यहाँ पे प्रॉब्लम ना हो। एंड क्या एरर आ रही है गाइस, हमारी जो view holder, forecast view holder, ये वाली रिसाइकल व्यू की इंप्लीमेंट मेथड करने वाली एरर थी, वो क्या हो गई, अब हमारी रिमूव हो चुकी है। यहाँ पे क्या क्या दिखा रहा है, अब बेसिकली इसी पे गाइस दिखा रहा है हमारे कि जहाँ जहाँ मिसिंग स्टेटमेंट और रिटर्न स्टेटमेंट हमारी मिसिंग है वहाँ पे एरर शो कर रहा है। तो किस पे आ जाते हैं अब गाइस, हम अपने ऑन क्रिएट व्यू होल्डर पे आ जाते हैं। ये कौन सा, जो हमारे तीन मेथड इंप्लीमेंट होंगे, on create, on create view holder, on bind view holder और गेट काउंट मेथड, उन तीनों मेथड का फर्स्ट मेथड हम क्या कर लेते हैं यहाँ पे डिफाइन, इसका लॉजिक डिफाइन कर लेते हैं। तो फर्स्ट हमारी क्या थी, कॉन्टेक्स्ट देना होता है गाइस हमें इसका। तो सिंपल मैं क्या ले लूंगा, कॉन्टेक्स्ट ले लूंगा, और यहाँ पे किस में पास होगा, कॉन्टेक्स्ट व्यू ग्रुप में पास होगा। एंड ये किस में गाइस, पैरामीटर में पास करवाना था, सॉरी मुझे, तो उस पैरामीटर में आ गया। और ये क्या आ गया, गेट कॉन्टेक्स्ट आ गया। तो बेसिकली ये वाला व्यू ग्रुप का मैंने क्या दे दिया, कॉन्टेक्स्ट पास करवा दिया, इसमें ये पास हो चुका है। अब मैं यहाँ पे क्या ले लूंगा, इंटीजर ले लूंगा, इसका नाम ले लेंगे हम layout ID for list आइटम। तो बेसिकली गाइस आपको यहाँ पे नाम से समझ में आ गया होगा कि हम क्यों लिख रहे हैं। तो यहाँ पे सिंपल हम क्या ले लेंगे, R dot layout dot forecast list item, right. तो यहाँ पे हमने क्या दे दी, इसकी आईडी दे दी है। एंड अब गाइस यहाँ पे अगर आपको कंफ्यूजन हो तो आप सिंपल कंट्रोल भी करोगे इस पे, तो ये हमारा कौन सा है, ये कौन सा है गाइस हमारा जो हमने यहाँ पे जो Layout दिया है, लीनियर Layout दिया है, उसकी आईडी है। ये यहाँ पे हमारा फोरकास्ट लिस्ट आइटम है, तो हमने यहाँ पे क्या दे दिया, Layout दे दिया है सिंपल, किसमें, layout ID for list item, जिसमें हमें क्या दिखाना है, शो करवाना है। एंड ये बेसिकली हमने क्यों करा है, क्योंकि गाइस हमने पहले कॉन्टेक्स्ट पास करवाया किसमें, व्यू ग्रुप में, फिर उसमें आईडी दे दी ताकि हम इंटीजर टाइप में सेव करा सकें उसे। अब क्या यूज करेंगे गाइस, Layout इन्फ्लेटर यूज करेंगे हम। तो यहाँ पे आ गए Layout इन्फ्लेटर डॉट, यहाँ पे डॉट नहीं यूज करेंगे, यहाँ पे इन्फ्लेटर आ गया। एंड Layout को कहाँ से हमें इन्फ्लेटर कहाँ से करना है, फ्रॉम कॉन्टेक्स्ट। तो ये हमारा क्या आ गया, कॉन्टेक्स्ट। तो बेसिकली गाइस सबसे पहले मैंने क्या करा, कॉन्टेक्स्ट करा कि व्यू ग्रुप में कौन सा कॉन्टेक्स्ट जाना है। फिर मैंने क्या करा, जो हमारी लिस्ट आइटम, ये वाली जो हमारी एक्सएमएल थी, राइट, जिसके लिए हमने बनाया था, जिसमें हमारा डेटा फीड होगा, वो हमने क्या पास कर दी, Layout आईडी में पास कर दी। और इन्फ्लेटर में क्या पास कर दिया, हमारा कॉन्टेक्स्ट कर दिया है। अब क्या दे देंगे, अपना बूलियन दे देंगे। और यहाँ पे क्या आ गया, should attach to parent immediately equals to, यहाँ पे क्या आ गया, अटैच आ गया। यहाँ पे मैं दे दूंगा क्या, फॉल्स। ये मैंने आपको गाइस Recycler View में बताया था बेसिकली क्या काम कर रहा है हमारा। एंड आप क्या पास करवा देंगे गाइस, यहाँ पे व्यू पास करवा देंगे सिंपल। तो यहाँ पे आ गया हमारा व्यू। तो गाइस यहाँ पे आप क्या कर देंगे, इसे इन्फ्लेट कर देंगे, किसकी हेल्प से, इन्फ्लेटर की हेल्प से। एंड यहाँ पे हमने कर दिया इन्फ्लेट मेथड यूज। एंड एक गलती हो गई गाइस, यहाँ पे जो मैंने इन्फ्लेट मेथड अभी चूज करा, अब मैं दोबारा से यहाँ पे लिखता हूँ। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इन्फ्लेट में यहाँ पे कितने तरीके के हैं हमारे पास, हमने इस बार सही, आ, सही वाला चूज करा है। तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना गाइस, जो इन्फ्लेट आप मेथड यूज करो तो एक में उसमें तीन हमारे पैरामीटर पास करने हैं हमें। एक तो जो रिसोर्स है हमारा, एक जो हमारा व्यू ग्रुप है, और एक जो बूलियन अटैच वाला है, राइट। अभी आप औरों में देखोगे तो यहाँ पे सिर्फ क्या है, रिसोर्स है और व्यू ग्रुप है, बूलियन नहीं है, किसी में व्यू है। तो हमें किस में करना है, ये वाला। एंड इसमें अगर आप देखो तो बूलियन अटैच, जो बूलियन अटैच वाला है तो कुछ में कॉन्टेक्स्ट है एंड किसी में एक्सएमएल वाला है। तो हमें कौन सा वाला चूज करना है, जिसमें अटैच टू रूट वाला हो, ओके। तो यहाँ पे सिंपल आ गया। तो हमारा फर्स्ट क्या आ गया, layout ID for list item आ गया है, क्योंकि ये क्या आएगा इस बेसिकली इसमें क्या पास होगी, आईडी पास हो रही है जो हमें इन्फ्लेट करना है। फिर क्या आ गया, मेरा व्यू ग्रुप आ गया, एंड फिर आ गया हमारा जो हमने बूलियन के लिए वैल्यू दी थी यहाँ पे, ओके, ये वो आ गई। अब गाइस एक चीज और यहाँ पे ताकि कंफ्यूजन ना हो, पहले क्या कर लेते हैं, इसे रिटर्न कर देते हैं, फिर करते हैं ताकि इसकी एरर पहले रिमूव हो जाए। न्यू क्या रिटर्न करना है हमें, forecast adapter view holder return करना है, किसमें, व्यू में। एंड यहाँ पे क्या हो गया हमारा फिक्स हो गया। अब गाइस इसमें एक चीज़ और, जो हमारा ऑन क्रिएट व्यू होल्डर था, राइट, तो मुझे लग रहा है इसमें कुछ लोगों को अभी यहाँ पे इन, इन वाली दो तीन लाइनों में क्या है कंफ्यूजन है अभी। तो गाइस एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना, ये वाला जो इन्फ्लेट करा है मैंने, ये कौन सा इन्फ्लेट करा है मैंने, जो अब व्यूज आ रहे हैं, राइट, जो हमारी लिस्ट आइटम Layout में जो हमारा Recycler View का लिस्ट आइटम है वो इन्फ्लेट कर रहा है ये व्यू, ईच व्यू, ये एक व्यू के लिए है। एंड गाइस कितने होंगे इसमें, मल्टीपल व्यूज होंगे क्योंकि व्यू ग्रुप शो कर रहे हैं। अब अगर व्यू ग्रुप गाइस आप थोड़ा सा बैक में जाओ तो मैंने व्यू ग्रुप एक्सप्लेन करा था। व्यू ग्रुप क्या होता है, जब बहुत सारे व्यूज का कॉम्बिनेशन होता है उसे क्या कहते हैं, व्यू ग्रुप का यूज कर कहते हैं। एंड बेसिकली उसे यूज कब करते हैं हम, लिस्ट आइटम में यूज करते हैं। एंड लिस्ट आइटम में यूज क्यों करते हैं, क्योंकि हमारे सिंगल लिस्ट में हम मल्टीपल व्यूज शो करवा सकते हैं। एंड एक चीज और, ये वाली जो लाइन है हमारी यहाँ पे तो जो Layout हमारा सेट हो रहा है ये तो आईडी ले रहा है, okay, ID in the sense जो हमें इन्फ्लेट करना है, क्योंकि हर Layout जब क्रिएट होता है गाइस तो उसकी कोई ना कोई इंटीजर वैल्यू होती है। तो यहाँ पे सिंपल हम एक वेरिएबल में बस इसकी क्या वैल्यू सेट करवा रहे हैं, वो तो गाइस रेफरेंस है ये, ये तो अलग चीज हो गई। और जो यहाँ पे कुछ लोगों को कंफ्यूजन होगा तो बेसिकली गाइस इस चीज पे, इस चीज का हमेशा ध्यान रखना, ये जो हो रहा है Layout इन्फ्लेटर और ये जो इन्फ्लेट कर रहा है और फ्रॉम कॉन्टेक्स्ट कर रहा है, तो इस चीज का गाइस ध्यान रखना ये क्या हो रहा है। मैंने Layout मैनेजर के बारे में बात करी थी आपसे कि हमारा जो Recycler View होता है उसमें एक स्पेशलाइज क्या होता है हमारे पास, हमारे पास अलग से इसका इन्फ्लेट मतलब अलग वो होते हैं, Layout होते हैं इसके, राइट। तो जब यहाँ पे फ्रॉम कॉन्टेक्स्ट यूज हुआ है, राइट, तो अगर आप इसके फोरकास्ट लिस्ट व्यू में देखोगे तो यहाँ पे हमने ऑलरेडी क्या इसे एक्सप्लेन कर रखा है। ये मतलब ये वाला कॉन्टेक्स्ट, मतलब हम बेसिकली इसे यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट दे रहे हैं, कौन सा वाला, जो हमारा फोरकास्ट लिस्ट आइटम वाला कॉन्टेक्स्ट है ये वो पास हो रहा है इसमें। तो बेसिकली हम उस कॉन्टेक्स्ट से वो करेंगे, क्योंकि ये कहाँ से कॉन्टेक्स्ट ले रहा है। अगर आप इस पे, मैं जैसे मैंने इस पे कर दिया गाइस, मैं इस पे कॉन्टेक्स्ट आ रहा है तो कॉन्टेक्स्ट पे आप देख सकते हो कॉन्टेक्स्ट पे कौन सा कॉन्टेक्स्ट है हमारा, जो मैंने व्यू ग्रुप से लिया है। तो ये बात हमेशा याद रखना गाइस, ये जो व्यू ग्रुप वाला कॉन्टेक्स्ट है ये कौन सा है, जो हमारा किसमें फोरकास्ट लिस्ट आइटम में शो होगा। तो गाइस यहाँ पे हो गया हमारा on create and basically end में क्या हुआ, हमने जब ये तो ये, ये वाला जो है गाइस, ये दो तो हमारे क्या है, ये वाला कॉन्टेक्स्ट वाला और ये दो लाइन, ये तो क्या है हमारी सिंटेक्स है गाइस, सिंपली कभी चेंज नहीं होगी। और ये जो है हमारा, ये बेसिकली इसमें क्या चेंज होगा, ये भी सिंटेक्स है, बेसिकली इसमें क्या चेंज होगा, जो हम लिस्ट आइटम बनाएँगे वो चेंज होगा। इसमें व्यू में भी इसमें क्या चेंज होगा गाइस, बस ये कि बूलियन अटैच चेंज हो सकता है। इसमें डिपेंड करता है आप किस तरीके से कि अपना Layout कहाँ से जो डेटा है वो कहाँ से फैच कर रहे हो। ओके, ये डिपेंड करेगा उस पर गाइस। बाकी सब क्या है गाइस, ये सिंपल सिंटेक्स है, कुछ कभी चेंज नहीं होने। अब ये हो गया हमारा इंप्लीमेंट हो गया फर्स्ट मेथड जो क्या था हमारा ऑन क्रिएट व्यू होल्डर। अब किस पे चलते हैं गाइस, अपने सेकंड मेथड पे चलते हैं जो कौन सा है हमारा ऑन बाइंड व्यू होल्डर। ठीक है, इसमें हमारे दो पैरामीटर जा रहे हैं, एक तो फोरकास्ट व्यू होल्डर टाइप के ऑब्जेक्ट है यहाँ पे, और यहाँ पे दूसरी चीज क्या है पोजीशन। अब देख लेते हैं इसमें बेसिकली कौन सी पोजीशन लेगा ये। तो यहाँ पे स्ट्रिंग ले लेंगे हम वेदर फॉर दिस डे। अब गाइज एक चीज का हमेशा आप ध्यान रखना, ये जितने भी सारे मेथड होते हैं, व्यू ग्रुप्स होते हैं, ये इंडिविजुअल एक एक आइटम को इन्फ्लेट करते हैं। पहले एक आइटम को, फिर दूसरे, फिर तीसरे, फिर चौथे, फिर पांचवे, राइट। हमारे किसी भी लिस्ट आइटम Layout में होते बहुत सारे हैं, लेकिन वो कैसे वर्क करते हैं, इंडिविजुअल व्यू की तरह एक्ट करता है। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखना है। एंड जिन लोगों को ये कंफ्यूजन है कि ये बेसिकली वर्क कैसे कर रहा है, जो हमारा लिस्ट आइटम, तो गाइज ये मैंने आई थिंक beginner classes में, आई थिंक मिवॉक ऐप में बहुत डिटेल में बताया था, बहुत डिटेल में कि बेसिकली ये वर्क कैसे करता है एंड ये सिंगल व्यू को कैसे मल्टीपल व्यू ग्रुप्स में चेंज करता है। तो जिन्होंने गाइज वो नहीं देखा है वो देख लेना, क्योंकि इसीलिए मैं कहता हूँ कि आप अगर कोर्स स्किप करके आओगे गाइज, सिंपल अगर जैसे आपने सोचा कि intermediate से स्टार्ट कर रहे हैं, तो एक्चुअली जो हमारे beginner कोर्सेज हैं वो यहाँ पे उनका इम्प्लीमेंटेशन है, सिर्फ वहाँ पे अंडरस्टैंडिंग की बस हमने वहाँ पे सरफेस को टच करा कि अच्छा ऐसा ऐसा होता है, ऐसा ऐसा करेंगे, और उसका जो इम्प्लीमेंटेशन है अब हम यहाँ पे कर रहे हैं। तो अगर आपने स्टार्टिंग के कोर्सेज मिस करें गाइस, तो यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन समझ में आना थोड़ा सा क्या है मुश्किल है, क्योंकि अब मैं उसे दोबारा से जो उसका बेसिक था लिस्ट आइटम का, मैं पूरा वैसे डिटेल में नहीं जा सकता अब, राइट।